गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे और मैं हूँ प्रियंका सिंह। तो गाइस, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है प्रेगनेंसी से रिलेटेड। गाइस, मैं आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो में कि प्रेगनेंसी डाइट हमारी क्या होनी चाहिए, प्रेगनेंसी में हम कितना खाएं, किस टाइम खाएं और कितना गैप दे के खाएं, जिससे कि हमारा बच्चा हेल्दी, स्वस्थ रहे और माइंडेड हमारा जो बच्चा है वो पैदा हो। गाइस, पहले लोग बहुत ज़्यादा विचार किया करते थे, इन चीज़ों को बहुत मानते थे और कहीं हद तक वो बातें सच भी होती थीं। लेकिन आज की डेट में लोग इतने ज़्यादा मॉडर्न हो गए हैं कि उन सारी चीज़ों को नकारते हैं और सिर्फ छोड़ते हैं कि इन चीज़ों से कुछ भी नहीं होता है। गाइज़, ये तो आपको भी पता होगा कि अगर आप हेल्दी रहेंगे तो हमारा बच्चा हेल्दी पैदा होगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ आपको कुछ टिप्स जो कि आपको फॉलो करने हैं, जिससे कि आपका बच्चा और आप स्वस्थ रहेंगे और आपका होने वाला बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा माइंडेड होगा। गाइस, मेरा जो फर्स्ट टिप्स होगा वो ये होगा कि जब भी आपको खाना खाना है, गाइस जब भी आपको खाना खाना है, टाइम टेबल आप अपने खाने का बनाइए और जब भी खाना आप खाएं तो बहुत ज़्यादा एक साथ ना खाएं, कि आपको पेट भर के खाना नहीं खाना है, थोड़ा थोड़ा खाना है, बार बार खाना है, आपको दो घंटे का गैप करना है और उसके बाद कुछ ना कुछ खाना है। बहुत ज़्यादा डिस्टेंस आपको अपने खाने में नहीं रखना है। गाइज़, यहाँ पे मैं स्टार्ट करूँगी अभी number two tips. Guys, pregnancy के दौरान आप इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें और अपने घर वालों से ये चीज़ बोलें कि उस टाइम जो आपके घर का माहौल है ना वो बहुत ज़्यादा शांतिफुल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा शांति होनी चाहिए उस टाइम। आपके घर में शोर शराबा या फिर टेंशन ना लें तो ज़्यादा बेटर होगा आपके लिए और आपके होने वाले बच्चे के लिए। गाइज़, अगर आप खुद स्ट्रेस लेंगे इस टाइम पे तो आपका बच्चा माइंडेड नहीं होगा, वो डिस्टर्ब्ड बच्चा पैदा होगा आपका। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि उस टाइम का जो माहौल है, कोशिश करें कि जो भी लेडी आपके घर में प्रेग्नेंट है उसे ज़्यादा से ज़्यादा खुश रखा जाए, उसे नेगेटिविटी से अलग रखा जाए। तो ये गाइज़ मेरा सेकंड टिप्स था। गाइज़, थर्ड टिप्स मेरा ये है कि रेगुलरली आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए अपने डॉक्टर्स की सलाह लेके कि क्या आप एक्सरसाइज करने के लायक हैं, यानी कि आपको कोई इंटरनल प्रॉब्लम तो नहीं है जिससे कि आप एक्सरसाइज करेंगी तो वो आपको हार्म करेगी। गाइज, एक्सरसाइज करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है प्रेगनेंसी टाइम पे, क्योंकि इससे हमारी जो नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यानी कि हमारी जो नॉर्मल डिलीवरी है वो 99% हो सकती है अगर हम डेली एक्सरसाइज अपना टाइम बना रहे हैं उस चीज़ को लेकर के। तो एक्सरसाइज करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अपने डॉक्टर से ये कंसल्ट करें कि हम कौन सा योगासन कर सकते हैं घर पे। तो जिस तरीके से आपको आपको डॉक्टर्स बताती हैं उसी तरीके से आपको ये सारी चीज़ें करनी चाहिए।
तो गाइज़ मेरा चौथा जो टिप्स है वो ये है कि प्रेगनेंसी टाइम में हमारी बॉडी में पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। तो गाइज़ हमें आठ से नौ लीटर पानी, आठ से नौ लीटर पानी हमें डेली अपने डेली रूटीन में ऐड करना चाहिए, यानी कि हमें आठ से नौ लीटर पानी पीना ही पीना है, जिससे कि हमारे शरीर में पानी की कमी ना हो और हमारा जो बच्चा है वो स्वस्थ। गाइज़ नंबर पाँच मेरा ये है कि बीच बीच में खाने को हमारा कुछ ना कुछ मन करता रहता है उस टाइम पे। तो कुछ लोग नमकीन या फिर बाहर से मंगा के कुछ ऐसा सामान खाते हैं, वो उन चीज़ों से हो सके तो आप उन्हें अवॉइड करें और उस जगह पे आपको खाना है चने और गुड़, जो कि हमारे माइंड को शार्प करता है। चने गुड़ आपने देखा होगा कि बहुत पहले लोग इस चीज़ का सेवन किया करते थे, यानी कि जब बच्चा पैदा हो जाता था उसके बाद भी गुड़ और चना दिया जाता था। ये जच्चा और बच्चा दोनों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होता है अगर आप इसे खाते हैं। ये आपके शरीर को भी बहुत हेल्दी बनाता है गुड़ और चना, तो इस चीज़ का हो सकता है तो आप सेवन कर सकते हैं अगर पॉसिबल होता है तो। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस एंड लास्ट टिप्स है कि गाइज़ हमें इस टाइम पे ड्राई फ्रूट्स का भी सेवन करना चाहिए। हालांकि कुछ लोग जो हैं वो बोलते हैं कि ड्राई फ्रूट्स गर्म होते हैं, ये हमें नहीं खाने चाहिए प्रेगनेंसी टाइम पे, बट जो अगर आप साइंटिफिक रीज़न देखेंगे तो लोग बोलते हैं कि अगर ड्राई फ्रूट्स आप खाएंगे, खाएं ड्राई फ्रूट्स, मानती हूँ गर्म होता है, बट एक मात्रा में आप इसे लें तो इससे क्या होता है कि आपका जो बच्चा है ना वो बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, साथ ही साथ वो बहुत ज़्यादा माइंडेड भी होता है अगर आप ड्राई फ्रूट्स का सेवन करते हैं। जैसे कि आप बादाम ले सकते हैं, काजू ले सकते हैं, अखरोट ले सकते हैं और गाइज किशमिश लेना बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे। किशमिश से हमारे जो बॉडी में खून की मात्रा है वो काफ़ी बढ़ जाती है। तो गाइज़ ये थे मेरे आज के पाँच टिप pregnancy diet chart था ये मेरा। और एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर से कंसल्ट करें अपना diet chart, pregnancydiet chart, तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए और आपके होने वाले बच्चों के लिए। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि मेरी जो आने वाली वीडियोज़ होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। सो गाइज़ मिलती हूँ नई वीडियो के साथ। अगर आपकी कोई भी सजेस्टेड वीडियो है तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करके ज़रूर से बताना और मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ पे भी मेरे को आप फॉलो कर सकते हैं। मैं उसकी जो आईडी है वो यहीं कहीं पे दे दूँगी। सो ये है आज का मेरा एक वीडियो। मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, ध्यान रखिए।